भारत का अपने भौतिक प्रदेश पढ़ रहे थे, उत्तर का विशाल मैदान तो पढ़ लिया था, अब हम पढ़ेंगे बाकी चीजें। देखो कैसे पढ़ेंगे। देखो उत्तर का मैदान पढ़ लिया था, कोई समस्या नहीं थी, बहुत आसान है उत्तर का मैदान। अब जो चीजें हैं, एक चीज होती है, सबको पता है इस बात का कि जिसके चारों ओर पानी हो उसे द्वीप कहते हैं, जिसके चारों ओर जल हो और जिसके तीन ओर हो उसे प्रायद्वीप कहते हैं। यानी ये है अरब सागर, ये है बे ऑफ बंगाल की खाड़ी और ये है हिंद महासागर। तो इसके भारत के तीन साइड में पानी लगता है। ये क्षेत्र हो गया प्रायद्वीपीय भारत, दक्षिण का जो क्षेत्र है वो प्रायद्वीपीय भारत है। अब जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे प्रायद्वीपीय भारत। प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय भारत की अगर बात करें तो ये बहुत बड़ा क्षेत्र है, लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर, यानी पूरे भारत का क्षेत्रफल 32, उसमें से 16, ये 50% तो यही हो गया, लगभग 45 से 1% आएगा ही। जबकि कंफ्यूजन ये रहता है, कई बार प्रश्न पूछ लिया कि भारत का सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश कौन सा है, उत्तर क्या होता है, उत्तर का विशाल मैदान, इसके नाम लगता है विशाल। ये तो सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए तो 7.5 लाख ही। जैसे कई बार पूछ लेते हैं अपने राजस्थान से संबंधित कि राजस्थान में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। अब हम पढ़ते हैं राष्ट्रीय मरु उद्यान, वो मरु के आगे तो राष्ट्रीय कंफ्यूज के लिए लगा रखा है, तो ऐसे ही कंफ्यूज है ये तो उत्तर का विशाल मैदान ये है ही नहीं विशाल, विशाल तो ये प्रायद्वीपीय भारत, यानी प्रायद्वीपीय भारत 16 लाख वर्ग किलोमीटर सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश है और गोंडवाना लैंड का अवशेष है। ये गोंडवाना लैंड, अंगारा लैंड, टेथिस सागर, पेंजिया, पेंथालासा, इसका जिक्र अलग से करेंगे वीडियो में, ठीक है। गोंडवाना लैंड, इसकी ऊंचाई अगर औसत ऊंचाई देखें तो 600 से 900 मीटर तक है, लगभग 600 से 900 मीटर तक। लंबाई चौड़ाई अगर देखें फिक्स तो नहीं होगी, लगभग ये 1600 किलोमीटर ऐसे लंबा है। चौड़ाई की अगर बात करें तो लगभग है 1401 किलोमीटर। लंबाई और क्योंकि चौड़ाई देखो यहां ज्यादा है, कम है कम है, अंत में जीरो है, इसलिए कोई फिक्स नहीं है। अब इसमें जो जो भाग है वो देखेंगे, कौन कौन से भाग है, क्या है। देखो क्या क्या पढ़ना है गोंडवाना लैंड में, बहुत सारी चीजें हैं गोंडवाना लैंड। गोंडवाना लैंड में अगर बात करेंगे तो जैसे मालवा का पठार, विंध्याचल पर्वत, सतपुड़ा पर्वत, दक्कन का पठार, छोटा नागपुर का पठार, अरावली, मेघालय का पठार। ये चीजें पढ़नी होगी, इनके बारे में एक दो एक दो एक दो प्रश्न आते ही रहते हैं। इससे पहले कुछ चीज और पढ़ेंगे, इसको नहीं पढ़ेंगे। क्यों ऐसी जच गई? देखो क्या पढ़ेंगे। यहां, यहां एक पहाड़ी है जिसका नाम है अमरकंटक। कहां है सर अमरकंटक? एमपी में। अमरकंटक एमपी से एक नदी निकलती है जिसका नाम है नर्मदा। नर्मदा। थोड़ी सी आगे जाने के बाद यहीं जबलपुर में नजदीकी यहां एक जलप्रपात बनाती है जिसे बोलते हैं धुआं और धार जलप्रपात। खतरनाक धुआं उठता है, ऐसे ऊपर से पानी गिरता है भयंकर तरीके से, धुआंधार जलप्रपात। यहाँ ओंकारेश्वर है, जबलपुर है, रायगढ़ है, ये इसी नदी के किनारे है। थोड़ी सी आगे जाने के बाद ये नदी आ गई एक दूसरे स्टेट में, गुजरात में। गुजरात में इस नदी के ऊपर एक बांध है जिसका नाम है Sardar Sarovar. Very very important है क्योंकि यहीं से अपने राजस्थान का भी जिक्र होता है नर्मदा नहर का। नर्मदा परियोजना है, चार राज्यों की संयुक्त परियोजना है जिसमें राजस्थान आएगा, गुजरात आएगा, एमपी भी आएगा, याद ये रखना है कि महाराष्ट्र भी आएगा। राजस्थान का थोड़ा हिस्सा है 0.5 एम ए एफ। अब देखो यहां से नर्मदा नहर निकाली, ऊपर को चल पड़ी नर्मदा, ऊपर यहां अपना राजस्थान लगेगा। यहां एक गांव है सीलू, नर्मदा आई है सीलू के पास, सीलू किसके पास गई है पता नहीं। सिल्लू गांव है जालोर का, वहां से नर्मदा नदी राजस्थान में प्रवेश करती है। सॉरी, नर्मदा नहर, नदी तो ये रहेगी, नर्मदा नहर। थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद जालोर, और जालोर के बाद में ऊपर जाएगी ये बाड़मेर। अगर बात करें नर्मदा की कुल लंबाई 532 किलोमीटर है, जिसमें से 74 किलोमीटर राजस्थान में है, 74 में से लगभग 65 किलोमीटर जालोर में और 9 किलोमीटर है बाड़मेर।
ये राजस्थान की पहली सिंचाई परियोजना ऐसी जो बूंद बूंद टपका टपका, बूंद बूंद सिंचाई होती है। बूंद बूंद का मतलब होता है फुहारा, फुहारा पद्धति से सिंचाई होती है। ये पहली नहर है नर्मदा। कई बार इसका प्रश्न पूछ लेते हैं नर्मदा। ये भी पूछ लिया नर्मदा से सर्वाधिक लाभान्वित जिला, अब भी चौहत्तर में से पैंसठ जालोर में है, तो सर्वाधिक लाभान्वित जिला भी कौन सा होगा? जालोर ही होगा। इसके बाद में यह नदी आगे जाती है नर्मदा और आगे जाके खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। कुल लंबाई है इसकी तेरह बारह किलोमीटर। अरब सागर की ओर जाकर गिरने वाली सबसे लंबी नदी है नर्मदा नदी। कई बार पूछा है नर्मदा नदी क्या नहीं बनाती है? नर्मदा नदी डेल्टा नहीं बनाती है। डेल्टा शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग इतिहास के पिता हेरोडोटस ने किया था जब उसने नील नदी का डेल्टा देखा था, जो विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी। यहां डेल्टा, यहां ये समझो ये डेल्टा नहीं बनाती तो सर क्या बनाती है? ये एस्चुरी बनाती है, जिसे हिंदी में बोलते हैं जवार नद मुख। ये क्या होता है? सीधा समझो जो डेल्टा नहीं बनाती वो एस्चुरी बनाती है। यानी जो नदी सीधे, डेल्टा का मतलब कहां पर कादो है, रेत है, जो नदी सीधे सीधे जाके समुद्र में गिर गई वो वो होती है एस्चुरी, जवार नद मुख। इस नदी के नीचे फिर देखते हैं नर्मदा के दक्षिण में फिर एक नदी निकलती है, यहां एक पहाड़ी है बैतूल, एमपी में। नर्मदा के बाद में यहां नदी निकली तापी और खंबात की खाड़ी में आके गिर गई अरब सागर में। इसकी लंबाई है 730 किलोमीटर। अरब सागर में गिरने वाली भारत की दूसरी लंबी नदी है। ये दोनों नदियां अगर बात करें तो भ्रंश घाटी में से गुजरती है। सर भ्रंश घाटी क्या होती है? भ्रंश घाटी भी कुछ तो होती है, पता नहीं क्या होती है, देखते हैं क्या होती है, नहीं पता, कोई बात नहीं। देखो मान लो आपके पास एक परात है, परात में आपके पास रेत है, क्योंकि पहाड़ियां हमने देखी नहीं राजस्थान वालों ने, तो हम परात का उदाहरण लेके रेत का उदाहरण लेंगे। हमने रेत में यहां पानी डालना शुरू किया, पानी ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया जल, और अंदर बीच में एक लाइन बन गई, जल पार हो गया। अच्छी तरीके से जल डालते गए, एक लाइन बनती गई और एक नाली बन गई। इसे ही कहा जाता है भ्रंश घाटी।
यानी नदी पहाड़ियों में से गुजरती हुई एक लाइन सी बना लेती है और ऊपर से देखते हैं नीचे एक नाड़ी सी दिखाई देती है, वही भ्रंश घाटी होती है। भारत की तीन नदियां भ्रंश घाटियों से गुजरती है। नंबर एक नर्मदा है, नंबर दो ताप्ती है, और कौन सी है सर? और है दामोदर। ये तीन नदियां भ्रंश घाटियों से गुजरती हैं। मान लो आपने पानी यहां भी डाला और एक भ्रंश घाटी यहां बना दिया आपने। अब इसके अंदर आप डालते गए डालते गए, ये बीच वाला रेत का पार्ट ऊपर उठ गया, साइड में नदी हो गई। ये जो ऊपर उठा है ये रेत का उदाहरण लिया, लेकिन पर्वत में अगर होगा तो ये पर्वत बीच में ऊपर उठ गया, ब्लॉक हो गया ये चारों ओर से, दोनों ओर से। इसे कहा जाता है ब्लॉक पर्वत। अगर इन नर्मदा और ताप्ती के बीच में अगर कोई पर्वत है तो वो ब्लॉक पर्वत का उदाहरण होगा। है ये कोई गुरुजी? हाँ है, करांगा जिक्र कौन सोए। अब हमें पढ़ना है ये चीजें। सबसे पहले बात करते हैं मालवा के पठार की। मालवा का पठार अगर पता हो तो राजस्थान के हाड़ौती के पठार में भी है। इसका मतलब इसमें राजस्थान भी आएगा, गुजरात भी आएगा और एमपी भी आएगा। यहां फैला हुआ है ये मालवा का पठार। अगर सीधा पूछे तो मालवा का मतलब दिमाग में एमपी ही आना चाहिए। मालवा का पठार एमपी में है, ग्रेनाइट चट्टानों से बना हुआ है मालवा का पठार। पूर्व में ये बुंदेलखंड है, रुहेलखंड है और छोटा नागपुर के पठार तक चला गया है मालवा का पठार। ये लो जी, कोई समस्या नहीं है मालवा के पठार में। मालवा का पठार एमपी में है, गुजरात में भी, थोड़ा राजस्थान में भी है, राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी हिस्सा आता है इसमें। अब देखते हैं विंध्याचल पर्वत। देखो नर्मदा नदी के उत्तरी साइड में यहां एक पर्वत है और उसी का नाम है विंध्याचल पर्वत। विंध्याचल नर्मदा के उत्तर में कितोक लंबो है गुरुजी? 1200 किलोमीटर लंबा है ये, लगभग 1200 किलोमीटर। गुजरात, एमपी आगे तक चला गए, बिहार, सासाराम तक फैला हुआ है ये। भांडेर मुंडेर ये इसकी अगर बात करें तो पूर्वी पहाड़ी है, बंढेर है, कैमूर है ये। ये विंध्याचल पर्वत एक तरीके से तो उत्तरी भारत को दक्षिणी भारत से अलग सा ही कर देता है ये। तो ये है विंध्याचल पर्वत नर्मदा के उत्तर में। अब नर्मदा के दक्षिण में ताप्ती के उत्तर में एक पर्वत है यहां, जो मैंने कहा था पहले, जो बीच में आते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, वो ब्लॉक पर्वत का उदाहरण होगा। कौन सा है सर ऐसा? ऐसा भी एक पर्वत है जिसका नाम है यहां है, सतपुड़ा पर्वत, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछ लेते हैं इसे। सतपुड़ा पर्वत है ये। सतपुड़ा पर्वत इधर ये लास्ट तक चला गया है। अगर बात करें गुजरात आएगा, एमपी आएगा, इसके बाद में थोड़ा सा आगे छत्तीसगढ़ और झारखंड तक चला गया है ये, छत्तीसगढ़ झारखंड तक। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। ये कौन सा? सतपुड़ा पर्वत राजपीपला से शुरू होता है इधर पश्चिम में और अमरकंटक तक जाता है इधर राजपीपला पहाड़ी। इसमें एक दो इंपॉर्टेंट पहाड़ियां हैं। लगभग ये विंध्याचल पर्वत 1200 किलोमीटर है, सतपुड़ा पर्वत लगभग 900 किलोमीटर लंबा है। बेसाल्ट और ग्रेनाइट चट्टानों का बना हुआ है ये। यहाँ पंचमंडी, पंचमंडी एमपी का बहुत ही बढ़िया स्थान है, हिल स्टेशन एक तरीके से। आप हनीमून के लिए जाओ तो पंचमुंडी जाओगे, राजस्थान के हो तो हनीमून के लिए आपको आबू वगैरह देख के आने हैं, वहां जाएंगे। वो पंचमंडी भी एक ऐसा ही स्थान है। पंचमंडी के नजदीक एक स्थान है धूपगढ़ी, धूपगढ़ी पंचमंडी के नजदीक धूपगढ़ी कहाँ है सर? ये महादेव पर्वत के ऊपर है। महादेव महान है जो देव, उसके ऊपर है धूपगढ़ी, 1350 मीटर ऊपर है ये। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है धूपगढ़ी। सर दूसरी बताओ, दूसरी ऊंची चोटी वही है अमरकंटक, जहां से नर्मदा नदी निकलती है। ये दूसरी ऊंची चोटी है अमरकंटक, जिसकी ऊंचाई लगभग 1127 मीटर है। 11 लंबाई तो इंडिया लेवल पे है, लेकिन थोड़ा ये ध्यान रखें। ये अमरकंटक वैसे भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अमरकंटक से दो नदियों का उद्गम होता है। दोनों नदियां कई बार पूछ लेते, क्योंकि एक नदी तो नर्मदा इस साइड में, एक नदी सोन जो इस साइड में जाती, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। अमरकंटक के एक साइड में तो है नर्मदा नदी आ जाएगी और दूसरी साइड में चली जाएगी सोन नदी। इसी का लास्ट में अगर वैसे अगर बात करें नॉर्मल थोड़ा सा देखें, राजपीपला है पहाड़ी है, महादेव पहाड़ी है, मेकाल पहाड़ी है इधर लास्ट में। मेकाल पहाड़ी तो एक तरीके से सीमा सी ही बनाती है एमपी और छत्तीसगढ़ की। सबसे पहले मैंने बताया मालवा का पठार, उसके नीचे आ गई विंध्याचल, उसके नीचे आ गई सतपुड़ा पर्वत। कोई समस्या नहीं है, आराम से समझ में आ रहा है। अब सर आगे बताओ, बताते हैं। देखो यहां हम जिक्र अरावली का, अरावली भी गोंडवाना लैंड का अवशेष है, अरावली का जिक्र यहां नहीं करेंगे। क्यों नहीं करोगे सर? अरावली छह सौ बानवे किलोमीटर है, पालनपुर गुजरात से राजस्थान होते हुए हरियाणा और रायसेन की पहाड़ियां दिल्ली तक जाती है। इसका इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि इसका पूरा एक एक खोजबीन करके राजस्थान के संदर्भ में पढ़ते हैं, इसको वहीं पढ़ेंगे। अब अगर बात करें इंपॉर्टेंट एक पठार बचा है जिसका नाम है छोटा नागपुर का पठार। नाम इसका छोटा है, इंपॉर्टेंट बहुत है ये। छोटा नागपुर का पठार कहाँ है सर? छोटा नागपुर का पठार झारखंड और पश्चिम बंगाल दो राज्यों में, लेकिन सीधा दिमाग में झारखंड आना चाहिए छोटा नागपुर का मतलब। दूसरा है पश्चिमी बंगाल। इसमें खनिजों के लिए बहुत अच्छा स्थान है, इसे भारत का रूर कह जा, कहा जाता है। रूर क्या है? रूर जर्मनी का एक स्थान है। इस नद, इस पठार के बीचों बीच से पश्चिम से पूर्व ऐसे एक नदी निकलती है जिसका नाम है दामोदर। कई बार पूछ लेते हैं छोटा नागपुर के पठार से कौन सी नदी गुजरती है? दामोदर नदी। इसके उत्तर पूर्व से इधर वो सोन चली जाती है। इधर दामोदर नदी बीच में से गुजरी और इस पठार को दो पार्टों में काट दिया, एक ऊपरी पार्ट, एक दक्षिणी पार्ट। ऊपर वाले पठार का नाम है हजारीबाग का पठार और नीचे वाले का नाम है रांची का पठार। हजारीबाग का पठार, रांची का पठार। ऊपर हजार है, हजार ऊपर रहेंगे, रांची नीचे है। ऊपर वाले का नाम हजारीबाग का पठार, नीचे वाले का नाम रांची का पठार। इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है सर? इसकी सबसे ऊंची चोटी है पारसनाथ। किसकी? छोटा नागपुर के। कितनी ऊंची है गुरुजी? तेरह सौ छियासठ मीटर। बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। सबसे पहले मालवा का बताया, मालवा का मतलब एमपी ही होता है। विंध्याचल बताया है, लगभग बारह सौ किलोमीटर लंबा है, दो तीन एक स्टेटों में फैला हुआ है। नर्मदा नदी इधर से, नर्मदा नदी के उत्तर में है विंध्याचल, नर्मदा के दक्षिण में है सतपुड़ा। इसके बाद वे छोटा है, नाम छोटा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत का रूर है। दामोदर नदी उसके एकदम बीच से गुजरती है। इसके बाद में अगर बात करें तो दक्कन का पठार है जो लगभग दो लाख वर्ग किलोमीटर में यहां फैला हुआ है। ये लावा से बना हुआ है दक्कन का पठार। दो तीन पार्ट इधर जो आंध्रा में आ गया उसे आंध्रा का पठार कहने लगे, कर्नाटक में आ गया उसे कर्नाटक का पठार कहने लगे। दक्कन के पठार में अगर बात करें नॉर्मल थोड़ा सा अगर देखें तो यहाँ हरिश्चंद्र नाम की एक पहाड़ी है, अजंता पहाड़ी है, गविलगढ़ की पहाड़ी है। कहाँ है? महाराष्ट्र में। हरिश्चंद्र, अजंता, गविलगढ़। अजंता तो बहुत फेमस है, हरिश्चंद्र, अजंता और गविलगढ़, ये इसमें थोड़ी सी पहाड़ियां सी है, थोड़ा ध्यान रखना। अब जो आ रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट।
यहां ऐसे है ये, ठीक है, यहां बीच में गंगा वगैरह नदियां आ गई, बांग्लादेश आ गई, यहां एक पठार है जिसका नाम है मेघालय का पठार। क्यों इंपॉर्टेंट है गुरुजी? पिछली बार फर्स्ट ग्रेड में यही आया था, मेघालय कह दो चाहे शिलोंग कह दो। क्यों? इसका प्रश्न हमेशा यही आता है, मेघालय का पठार किस भौतिक प्रदेश का अंग है? आपसे गलत नहीं होना चाहिए, आज से नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मेघालय का पठार आप देखोगे यहां हिमालय की पहाड़ियां हैं, बच्चे को लगता है हिमालय का भाग है। यहां उत्तर का मैदान है, बच्चे को लगता है उत्तर के मैदान का भाग है। नहीं, ये प्रायद्वीपीय भारत का भाग है। फर्स्ट ग्रेड ज्योग्राफी में आया हुआ क्वेश्चन है ये। मेघालय का पठार किसका भाग है? क्योंकि यहां ये इसी का पार्ट था, बीच में नदियां आके बेचारे को अलग कर गई, वरना मेघालय का पठार तो इसी प्रायद्वीपीय भारत का अंग था। यहां राजमहल पहाड़ियां हैं लास्ट, यहां है गारो, इसे राजमहल गारो गैप कहते हैं, जो बीच में आ गया उसे दूसरा नाम है मालदा गैप। ये बीच में गैप आ गया राजमहल मालदा गैप, वरना इसी से बेचारा जुड़ा हुआ था, परिवार इसी का है, अलग होके बैठा है, ये तो समाज से बाहर हो गया, न्यात से बाहर हो गया। तो मेघालय का पठार या शिलोंग, इसमें कुछ पहाड़ियां हैं, गारो क्रम से है, खासी, जैंतिया क्रम से है, ये किससे? पश्चिम साइड से, गारो, खासी, जैंतिया, मिकिर, रेगमा, मिकिर, रेगमा, गारो, खासी, जैंतिया, ये तीनों तो है मेघालय में, और ये मिकिर और रेगमा ये है असम में। क्रम से है गारो, खासी, जैंतिया, मिकिर और रेगमा। इसकी सबसे ऊंची चोटी है वो है नोकरेक। मेघालय के पठार की सर्वोच्च चोटी है नोकरेक, नोकरेक चौदह बारह मीटर, नोकरेक चौदह बारह मीटर। खासी पहाड़ी के उत्तरी साइड में तो है, मतलब खासी पहाड़ी पर शिलोंग नगर बसा हुआ है, और खासी पहाड़ी के अगर बात करें दक्षिण में है चेरापूंजी, जहां विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती थी, अब नहीं होती, अब होती है मानसिंहराव मेघालय के अंदर। तो ये थी मेन मेन चीजें, कोई समस्या नहीं है, आराम से याद हुआ होगा। अब भारत के भौतिक प्रदेशों में थोड़ा और बच्चे हैं, वो भी पढ़ेंगे। मजबूरियां बहुत है क्योंकि टाइम नहीं मिलता बिल्कुल भी, मुझे पता है मुझे बहुत कुछ करना है, इंडियन ज्योग्राफी डालनी है और भी फर्स्ट ग्रेड ज्योग्राफी भी डालनी है। आपसे उम्मीद रखते हो मुझसे, जायज़ भी रखना चाहिए, उम्मीद पूरी करने की कोशिश करूँगा, कर रहा हूँ, आगे भी करूँगा।